Welcome to Tarun IAS. जैसा कि हम लोग 16 सितंबर 2022 की Current affairs को हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था और उसी 16 सितंबर 2022 के करंट बेस के आधार पर हम लोग प्रतिदिन समसामयिक प्रश्नोत्तरी आपके सामने लाते हैं ताकि एग्जाम जो है बहुत ही बेहतर हो, आपका एग्जाम में परफॉर्मेंस बेहतर हो। तो हर दिन हम ये आपके लिए quiz लेकर आते हैं, प्रश्नोत्तरी लेकर आते हैं और हम डिस्कस करते हैं। तो ये द हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस के बेस के आधार पर बना हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं इसकी शुरुआत। पहला क्वेश्चन जो है आपका it's related to, आप देख सकते हैं कि हाल ही के खबर में अब्राहम समझौता से संबंधित, अब्राहम समझौता से संबंधित क्या है। हालांकि ये बेस प्रीलिम्स के बेस के आधार पर होता है, तो प्रीलिम्स में भी ऐसे सवाल कई बार पूछे जा चुके हैं। सो अब्राहम समझौता किससे है आपका? संयुक्त अरब इमारात इजराइल से, अमेरिका और ईरान से, अमेरिका ईरान से तो एकदम नहीं, तुर्की इजराइल से नहीं, उपयुक्त में से किसने? तो इसका सीधा सा जवाब है संयुक्त अरब अमीरात एंड और इजराइल से। इसके बारे में थोड़ा कुछ हम जान लेते हैं कि आखिर ये अब्राहम समझौता क्या था, क्या इससे संबंधित बातें थी, इसके बारे में भी थोड़ी सी चर्चा कर लेते। अब्राहम समझौता को अब्राहम अकॉर्ड्स के नाम से जाना जाता है। यह समझौता इजराइल और अरब देशों के बीच में पिछले 26 वर्षों से, से ये पहल की जा रही है, शांति स्थापित करने की कोशिश जा रही है अरब राष्ट्रों के बीच में और इजराइल के बीच में। इस बात से भी गौरव तलब है कि इससे पहले भी उन्नीस सौ चौरानवे में इजराइल और जॉर्डन के बीच में शांति समझौता पूर्ण किया गया था। अमेरिकी के राष्ट्रपति के अनुसार ये समझौता पूरे अरब क्षेत्रों को व्यापक शांति स्थापना करेगा। शांति की स्थापना के लिए एक तरीके से एक पहल होगा, एक स्टार्ट होगा, एक शुरुआत होगा। हालांकि इस समझौते में इजराइल और फिलिस्तीन संघर्ष के संदर्भ में कोई बात नहीं की गई है, है ना। तो ये प्रश्न बन सकता है कि क्या इस समझौते में इजराइल और फिलिस्तीन से संबंधित कोई बातें की गई है, तो ये नहीं किया गया है। इसके बाद 13 अगस्त 2020 को इजराइल यूएई शांति समझौता की घोषणा के बाद 11 सितंबर को बहरीन इजराइल समझौता की घोषणा भी की गई थी। और इसी समझौता के अनुसार यूएई और बहरीन के द्वारा इजराइल में अपने दूतावास स्थापित करने के साथ पर्यटन, व्यापार या फिर आप कह सकते हैं उद्योग के क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में एक बेहतर एक स्थापित और सहयोग करने की बात यहाँ पर कही गई। साथ ही समझौता के माध्यम से इजराइल ने वेस्ट बैंक इजराइल ने वेस्ट बैंक की बस्तियों को इजराइल में जोड़ने के लिए अपनी योजना को स्थापित करने का बात कही है। तो ये है आपका अब्राहम अकॉर्ड अकॉर्ड जो कि इजराइल और अरब देशों के बीच में किया गया। तो ये मुख्य रूप से प्रश्न आपके एग्जाम में बन सकते हैं। दूसरा प्रश्न है प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना से संबंधित। आप सभी को पता होगा प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना जो है हमारे भारत देश में सबको कच्चा मकान के स्थान पर पक्के मकान मुहैया कराने की बात कही जाती है। 2015 में प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना को रीलॉन्च किया गया था। उसको पहले 2022 तक सभी के लिए आपको आवास के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए तत्कालीन इंदिरा गांधी आवास, पहले यही योजना इंदिरा गांधी आवास योजना हुआ करता था, लेकिन इसी का नामांकन किया गया पुनः और इसका नाम बदल कर रखा गया प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना, प्रधानमंत्री शहरी ग्राम, ग्राम आवास योजना। तो ये है आपका पहला कहता है कि 2022 तक के सभी के लिए आवास के लक्ष्य को प्राप्ति करने के लिए तत्कालीन इंदिरा गांधी आवास योजना को प्रधानमंत्री आवास ग्रामीण योजना के रूप में पूर्ण गठित किया जाएगा। यह स्टेटमेंट सही है। वास्तविक रूप से लाभार्थी की पहचान जो होगी वो सामाजिक आर्थिक जाति जनगणना के आधार पर होगा कि ये बीपीएल के अंदर में है या नहीं है, उसी के आधार पर की जाएगी। तो ये दोनों स्टेटमेंट सही है, इसलिए इसका जो आंसर होगा सी होगा, है ना। इसका आंसर क्या होगा? सी होगा। अब इसके बारे में थोड़ी सी जान सकते हैं, हालांकि इसके बारे में ऑलरेडी बहुत कुछ हम लोगों ने पहले से भी पढ़ा है कि प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना के बारे में 2015 में इसको लॉन्च किया गया था। पहले इंदिरा गांधी आवास योजना हुआ करता था, जिसका मेन मकसद ये है कि गरीबी रेखा से नीचे ग्रामीण लोगों को आवासीय इकाइयों के निर्माण और मौजूदा अनुपयोगी कच्चे मकानों को उन्नत बनाने की कोशिश की जाती है। इसके तहत इस यूनिटी की सहायता की लागत की बात करें तो मैदानी क्षेत्र में 60 से 40, 60 और 40 के रेशियो के अनुसार से अर्थात 60% केंद्र सरकार मदद करती है और 40% जो है राज्य सरकार, तथा उत्तरी, उत्तरी पूर्वी और पहाड़ी वाले इलाकों में 90-10 का रेशियो है कि 90% केंद्र सरकार मदद करेगी, 10% जो है आपका राज्य सरकार होगा। तो ये है आपका इससे संबंधित मेन उद्देश्य है ग्रामीण, आपका प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना का मेन उद्देश्य एक ही है कि भाई सभी को 2022 के अंत तक ग्रामीण परिवार को बेघर को उसको पक्के मकान मुहैया करवा जाए, करवाया जाए। लेकिन 2022 से इसको एक्सटेंड कर दिया गया है, 2024 कर दिया गया है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन है आपका कि पूर्वी आर्थिक मंच, जिसको आप ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम कहते हैं, इसके संबंध में बात कहा गया है। प्रश्न पूछ रहा है कौन सा कथन सही है। पूर्वी आर्थिक मंच की स्थापना रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के द्वारा किया गया था, लेकिन ये 2003 में नहीं किया गया था, ये 2003 में नहीं किया गया था। तो ये आपका यहां से स्टेटमेंट क्या हो जाता है, ये गलत हो जाता है। इसके आधार पर अगर आप चेक करेंगे तो सी गलत है, ए गलत है, मतलब सेकंड थर्ड के बीच में हो सकता है। ये फोरम विश्व अर्थव्यवस्था के प्रमुख मुद्दे और क्षेत्रीय एकीकरण औद्योगिक की बात करता है, ऑफकोर्स बात करता है। डेफिनेटली इसका आंसर क्या होगा, डी होगा।
डी होगा इसका आंसर, इस तरीके से देख सकते हैं। और सबसे बड़ी बात बता दें कि व्लादिमीर पुतिन जो है राष्ट्रपति हमारे जो रसिया के हैं, उन्होंने ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम की स्थापना आपको 2015 में किया गया था, ना कि 2003 में। और इसका मेन मकसद मकसद ये है कि विश्व अर्थव्यवस्था के प्रमुख मुद्दे पर, जैसे क्षेत्रीय एकीकरण हुआ, औद्योगिक हुआ, तकनीकी क्षेत्र हुआ, विकास, इन सभी से लेकर मुद्दे पर बात करता है। चौथा जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, आप देख सकते हैं, इसके बारे में हम Current affairs में हमने डिस्कस किया है, वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद, जिसको फाइनेंशियल स्टेबिलिटी डेवलपमेंट काउंसिल भी कहा जाता है, एक स्तंभ है। पहला बात, वित्तीय स्थिरता विकास परिषद का गठन दिसंबर 2010 में किया गया था। दूसरी बात, परिषद की अध्यक्षता प्रधानमंत्री के द्वारा किया जाता है। नहीं, परिषद की जो अध्यक्षता होती है वित्त मंत्री के द्वारा किया जाता है, ना कि प्रधानमंत्री के द्वारा। इसके अनुसार से अगर हम बात करें तो दो आपका गलत है। इसका तात्पर्य है कि first and third is the right answer, elimination process से देखा जाए। फिर भी तीसरा को पढ़ते हैं, परिषद का कार्य वित्तीय स्थिरता, वित्तीय क्षेत्र के विकास, आपका अंतर नियामक समन्वय और वित्तीय साक्षरता, वित्तीय समावेशन तथा बड़ी वित्तीय कंपनियों के कामकाज सहित अर्थव्यवस्था से जुड़े छोटे मुद्दे पर विवेकपूर्वक जो है पर्यवेक्षण करने का कार्य होता है। इसमें बहुत सारे जो बैंकिंग, फाइनेंशियल और नॉन बैंकिंग के बहुत सारे चेयरमैन भी इसके के मेंबर होते हैं। तो ये इससे संबंधित आपको देखा गया है, वित्तीय स्थिरता परिषद से संबंधित। इससे और भी कुछ ज्यादा जान सकते हैं। आपका 2010 में इसका गठन हुआ। अध्यक्ष जो होती है वो आपका वित्त मंत्री के द्वारा होता है। इसमें सदस्य में भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर होते हैं, वित्त सचिव होते हैं, आर्थिक मामले विभाग के सचिव होते हैं, आपका वित्त सेवा विभाग होते हैं, आपका मुख्य आर्थिक सलाहकार होता है, वित्त मंत्रालय होती है, सेबी, ये सभी लोग जितने भी फाइनेंशियल डिपार्टमेंट के लोग हैं वो सभी लोग इसके सदस्य होते हैं। और मेन इसका मकसद ये होता है कि किस प्रकार से स्थिरता लाया जाए, वित्तीय स्थिरता को लाया जाए। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है आपका, लास्ट है आपका, ये है लास्ट रिलेटेड है कि faster adoptions and the manufacturing of electronics and hybrid vehicles in India, it's called to the FAME India. So FAME India का संदर्भ क्या है? पहला देखिए, फेम इंडिया का संदर्भ की अगर हम बात करें तो यह योजना सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के द्वारा प्रशासित किया जाता है। ये हंड्रेड परसेंट गलत है, है ना। दूसरी बात है कि यह नवीकरण ऊर्जा स्रोतों को चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को जोड़ता है, सही बात है। ऑटोमोबाइल क्षेत्र में स्वचालित मार्गों में 100% एफडीआई की अनुमति, ये भी सत्य है। इसका मतलब ये हुआ कि इसका उत्तर सेकेंड एंड थर्ड हुआ। और दूसरी बात ये रहा जाए कि प्रसारित जो है आपको भारी उद्योग विभाग भारत इलेक्ट्रॉनिक्स और हाइब्रिड वाहनों को तेजी से अपनाने और विनिर्माण की योजना को संचालन कर रही है। ये फेम इंडिया को मतलब कि रोड मंत्रालय नहीं, भारी उद्योग विभाग और भारत के इलेक्ट्रॉनिक हाइब्रिड वाहन के द्वारा किया जा रहा है। केंद्र सार्वजनिक क्षेत्र इकाई में निजी खिलाड़ियों को सक्रिय है आपका टेन इलेक्ट्रॉनिक हंड्रेड परसेंट एफडीआई इस पर आपका लागू होता है। नवीकरण ऊर्जा स्रोत इस पर आप कह सकते हैं। इस तरीके से बहुत सारे फेम इंडिया के तहत जो है कहीं ना कहीं इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रिकल व्हीकल को सपोर्ट किया जाता है। तो ये था आज का पांच सबसे प्रमुख द हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस पर आधारित प्रश्नोत्तरी जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकता है। तो आज के लिए इतना ही। और भी अन्य वीडियो देखने के लिए आप आई के आइकन्स को आप प्रेस करें, बटन को प्रेस करें, ताकि अन्य इससे संबंधित आप वीडियोस देख सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। Thank you very much, धन्यवाद। मिलते हैं फिर से दूसरे वीडियो में, तब तक आप इस चैनल पर बने रहें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें।